नमस्कार, मैं हूं vikas Kumar. Asiaville Hindi का चुनावी कवरेज Begusarai में बिना किसी भूमिका के हम Kanhaiya के साथ हैं। बस एक बात बता दूं कि Kanhaiya और हम एक दूसरे को पहले से भी जानते हैं, तो सोशल मीडिया पे बाद में कोई तस्वीर डाल के कहे कि दोस्त दोस्त का interview ले रहा है, पहले बता देना चाहिए, लेकिन सवाल होंगे। Kanhaiya, कितनी मेहनत करनी पड़ रही है Begusarai में, और JNU का जो इलेक्शन आपने लड़ा उससे ये Loksabha का इलेक्शन कितना अलग है?
दोनों में काफ़ी फ़र्क है। अ, सबसे बड़ा फ़र्क ये है कि इसका कैनवास काफ़ी बड़ा है, तीस लाख पॉपुलेशन है यहाँ पे, वहाँ आठ हज़ार स्टूडेंट थे। और एरिया के हिसाब से भी देखेंगे तो वो एक हज़ार एकड़ में फैला हुआ यूनिवर्सिटी है, एक बाउंड्री के भीतर। ये जो है एक पूरा का पूरा ज़िला है, सात विधानसभा है, तो और उन्नीस लाख बयालीस हज़ार वोटर हैं। तो ऑब्वियसली जो क्षेत्र है वो काफ़ी बड़ा है, इस लिहाज से ये अलग है। लेकिन मुद्दों के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो मुद्दे काफ़ी हद तक जो है वो एक जैसे होते हैं। कुछ कैंपस स्पेसिफिक सवालों को यदि छोड़ दिया जाए, उसी तरह से कुछ Begusarai स्पेसिफिक सवाल होते हैं, तो मोर और लेस मुद्दे जो हैं वो एक ही जैसे रहते
एक ही जैसे हैं। ये जब आप कैंपस में चुनाव लड़ रहे थे उस समय भी आपका संगठन वहाँ कोई बहुत मजबूत नहीं था। Begusarai में जब आप चुनाव से पहले आए और तैयारी करते हो, यहाँ भी बहुत संगठन मजबूत नहीं था, तो संगठन को लेकर कोई दिक्कत आ रही है या अब, अब तैयारी पूरी है?
देखिए, संगठन के हिसाब से Begusarai में संगठन ज़्यादा मजबूत है।
अच्छा,
बारह हज़ार जो है कार्ड होल्डर हैं, तो बारह हज़ार कार्ड होल्डर का मतलब है कि कम से कम आ, पक्का जिसको आप कह सकते हैं कि आपका वोटर और सपोर्टर को अगर आप देखेंगे तो वो मल्टीप्लाई होकर के डेढ़ लाख से ज़्यादा लोग हैं।
ओके।
ये काफ़ी सिग्निफिकेंट नंबर होता है, क्योंकि चार लाख सवा चार लाख में जो है वो जीत हो जाती है। तो उस लिहाज से संगठन यहाँ मजबूत है। दिक्कत यहाँ इसलिए नहीं है कि पहली बार Begusarai में जो प्रत्याशी घोषित किया गया है पार्टी के द्वारा, वो यूनानिमसली घोषित किया गया है। मतलब लोगों ने यहाँ पे लोगों की एक मूड को पकड़ा, जो हमारे पार्टी के लोग हैं, कि लोग चाहते हैं कि चुनाव Kanhaiya लड़े यहाँ से। और जब उन लीडरशिप ने उसको प्रपोज किया तो सब लोगों ने ताली बजा कर।
लड़ाई किससे है आपकी, गिरिराज सिंह से है या तनवीर साहब से?
नहीं, देखिए, मैं मेरी लड़ाई जो है किसी व्यक्ति से नहीं है। मेरी लड़ाई कैंडिडेट तो जो है खुद को अप, अपने आप को कह ही नहीं रहे हैं कि हम कैंडिडेट हैं।
कैंडिडेट से? किस कैंडिडेट से?
आप देखेंगे कि गिरिराज सिंह जो है उन्होंने अपने interview में कहा कि इस देश में एक ही कैंडिडेट हैं, नरेंद्र मोदी। और जो नॉमिनेशन उनका हुआ, नॉमिनेशन के स्टेज पे जो पीछे पोस्टर लगा हुआ था उसमें गिरिराज सिंह जी की तस्वीर ही नहीं थी। और आप देखेंगे कि Begusarai जब आप घूमेंगे तो दीवारों पे भी जो पोस्टर लगा हुआ है वो सिर्फ मोदी जी का पोस्टर लगा हुआ है। तो कैंडिडेट के बतौर वो अपने आप को रख ही नहीं रहे हैं, मोदी जी के नाम पे वोट मांग रहे हैं। और कैंडिडेट अपने आप को किस मुंह से जो है लोगों के बीच लेकर जाएंगे, क्योंकि वो बोले थे कि राजनीति से संन्यास ले लेंगे लेकिन नवादा नहीं छोड़ेंगे। नवादा छोड़े भी, राजनीति से संन्यास भी नहीं लिए और Begusarai आकर के चुनाव भी लड़ रहे हैं। तो उनकी दावेदारी बतौर कैंडिडेट बहुत कमज़ोर है। और रही बात तनवीर साहब की, मुझे लगता है कि हमारा और उनका मुद्दों को लेकर के कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है। तो वो भी जो अपना दावेदारी प्रस्तुत कर रहे हैं वो बीजेपी के खिलाफ प्रस्तुत कर रहे हैं, तो कोई ख़ास पॉलिटिकल डिफरेंस नहीं है। और बतौर कैंडिडेट जो है हम उनके खिलाफ जो है कुछ बोल भी नहीं रहे हैं, क्योंकि हमारी हमारी समझदारी ये है, चुनाव तो अभी है, चुनाव तो बीत जाएगा, चुनाव के बाद भी देश रहेगा, ऐसा तो नहीं कि देश नहीं रहेगा।
वो भी नहीं बोल रहे हैं।
फिर चुनाव हो, फिर चुनाव हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके लिए एक यूनाइटेड फ्रंट की ज़रूरत है और उस यूनाइटेड फ्रंट में कहीं ना कहीं लेफ्ट, प्रोग्रेसिव, डेमोक्रेटिक, सेकुलर लोग जो हैं वही शामिल होंगे, वही बनाएंगे।
ये कोशिश आपने इस बार भी की थी, लेकिन कमी कहाँ रह गई?
देखिए, कोशिश करते रहना चाहिए, कहीं ना कहीं तो कमी रही और उस कमी पे ध्यान देने से ज़्यादा ज़रूरी है कि इस कोशिश को जारी रखा जाए।
तो मतलब मैं ये समझूं कि इलेक्शन के बाद भी इस पे चर्चा हो सकती है, मतलब बंद नहीं है दरवाजे?
नहीं, बिल्कुल बंद नहीं है।
अच्छा, लोग ये कह रहे हैं कि Begusarai में चुनाव लड़ रहे हैं Kanhaiya, मोदी के विरोध के अलावे क्या मुद्दे हैं Begusarai के लोगों के लिए? आप
नहीं, यहाँ तो हम बेगू, Begusarai में Begusarai के मुद्दों पे चुनाव मुद्दे देखिए क्या है कि यहाँ पे एक भी यूनिवर्सिटी नहीं है, सड़कों की हालत बहुत ख़राब है।
क्या मुद्दे हैं यहाँ पे?
आप जो है जब जाएंगे गांव में, लोगों के पास साफ़ पीने को पानी नहीं है। हर योजना जो सरकार बोलती है उसकी हवा निकली हुई आपको दिखाई देगी। लोग आज भी जो है चूल्हे पे खाना बना रहे हैं। शौचालय बनाने के नाम पे उनसे घूस लिया जा रहा है। छोटा छोटा काम भी जो है उनका, मान लीजिए बूढ़ों को वृद्धा पेंशन नहीं मिलता है। सबसे ज़्यादा शिकायत तो लोगों की ये है कि जीतने के बाद जो है लोग उनसे मिलने ही नहीं आते हैं, उनका दुख दर्द पूछने ही नहीं आते हैं। तो Begusarai स्पेसिफिक जो मुद्दा है वो है शिक्षा का, स्वास्थ्य का, सड़क का, रोज़गार का, साफ पानी का। इन मुद्दों पे जो है हम बात कर रहे हैं और यही कोशिश कर रहे हैं कि जब चुनाव हो रहा है तो पॉलिटिकल डिस्कोर्स डेमोक्रेसी में पीपल के अराउंड होना चाहिए, कंट्रोवर्सी के अराउंड नहीं।
कंट्रोवर्सी के आपने क्राउड फंडिंग से चुनाव लड़ा है, ये आखिरी सवाल है, मैं जान रहा हूँ लोग बाहर इंतजार कर रहे हैं। क्राउड फंडिंग से चुनाव लड़ा है आपने, लोग ये कह रहे हैं कि क्या चुनाव के बाद आप एक ब्यौरा भी देंगे कि कहाँ क्या पैसा खर्च हुआ और लोगों को बताएंगे एक उसके लिए?
नहीं देंगे नहीं, वो देना ही पड़ेगा।
अच्छा,
सत्तर लाख का लिमिट जो है वो लिमिट हमारा नहीं, चुनाव आयोग का लिमिट है। हम तो चाहते हैं कि हमको बहुत चंदा मिले, कौन चाहता है कि चंदा नहीं मिले?
बिल्कुल।
चंदा मिलता तो हम उसको पार्टी को दे देते, लेकिन वो चुनाव आयोग का ही लिमिट है और आपको उस पूरे अकाउंट का डिटेल देना पड़ता है, हर तीन दिन में सबमिट करना पड़ता है। फिर चुनाव के बाद जो है चाहे हारा हुआ कैंडिडेट क्यों ना हो, निर्दलीय कोई कोई क्यों ना चुनाव लड़ा हो, अपने चुनाव के खर्चे का ब्यौरा सबको देना पड़ता है।
अच्छा, आपके दरवाजे पे भी अभी जो लोग हैं उसमें यूथ बहुत ज़्यादा है, आपको लग रहा है कि उम्रदराज लोग जो हैं वो अभी आपकी बात को समझ नहीं पा रहे हैं Begusarai में?
नहीं नहीं, ये आपके बगल में उम्रदराज ना, ये मुखिया हैं, कई बार मुखिया जीते हैं।
जी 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 जी।
क्योंकि यूथ जो है ना वो बहुत वोकल होता है, इसलिए वो ज़्यादा दिखते हैं।
चलिए, तो ये Kanhaiya थे, इनको अभी चुनाव प्रचार में जाना है, कार्यकर्ताओं से नेता को छीनना बहुत मुश्किल होता है। बहुत बहुत शुक्रिया Kanhaiya आपका। तो ये Asiaville Hindi की टीम Begusarai में और जगहों पे आपको ले चलेंगे, बातचीत करेंगे। ये Kanhaiya का घर है जहां हम अभी उनसे ये बातचीत कर रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया।